सो, आप में से कई लोगों ने एक्सरसाइज फाइव को सॉल्व किया था। आज के इस वीडियो में सबसे पहले सॉल्यूशन बताऊँगा आपको एक्सरसाइज फाइव का। फिर आप सभी को शाउट आउट दूँगा जिस जिसने सॉल्व किया था इस क्वेश्चन को। हाई एनर्जी के साथ लाइक करके सिग्मा बैच भी नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख देना यार। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में। Let's roll the intro so guys यहाँ पर मैंने वीडियो 41 के नाम से एक फोल्डर बना लिया है और सबसे पहला काम मैं करूँगा इसको वी एस कोड में खोलूँगा और आप लोगों को बताऊँगा कि किस तरह से हम इस लेआउट को डिज़ाइन कर सकते हैं। तो इसका नाम मैं यहाँ पर रख दूँगा लेआउट और ये हमारी एक्सरसाइज का सॉल्यूशन होने वाला है। आप लोगों के लिए मैं वर्ड रैप को और स्क्रीन कास्ट मोड को टॉगल कर लूँगा ताकि आपको दिख जाए मैं क्या कीज़ दबा रहा हूँ। अब आप यहाँ पर ध्यान से देखो कि ये जो लेआउट है वो हमें बनाना है और ये कलर्स वगैरह भी हम लोग यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहली चीज़ मैं क्या करूँगा, नैव बार बनाऊँगा। मैं कहूँगा कि यार देखो जो मेरी बॉडी है उसमें एक हेडर होगा और मेरी बॉडी में एक फुटर होगा, ठीक है, एक मेन कंटेंट होगा और एक फुटर होगा। मैं आप पर एच टी एम एल के सिमेंटिक टैग्स का इस्तेमाल कर रहा हूँ और जो मेरा हेडर होगा उसके अंदर होगा एक नैव बार, ठीक है। और जो नैव बार है, अब देखो यहाँ पर मैं फ्लेक्स बॉक्स का यूज़ नहीं करूँगा क्योंकि जब मैंने आप लोगों को ये एक्सरसाइज दी थी तब मैंने आपको फ्लेक्स बॉक्स के बारे में बिल्कुल नहीं बताया था। लेकिन मैं यहाँ पर आप लोगों को बताता हूँ कि किस तरह से हम क्या करेंगे, बैकग्राउंड कलर इसका पिंक करके और इसकी हाइट को 133 पिक्सल्स कर देंगे। और मैं यहाँ पर अभी एक काम और करने वाला हूँ और वो ये है कि मैं ये बात आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि आप सेटिंग्स में जाकर जो लाइव प्रीव्यू एक्सटेंशन है, जो ये लाइव प्रीव्यू एक्सटेंशन है, उसमें यहाँ पर नई टैब में मैं नहीं खोलना चाहता, मैं एक्सटर्नल ब्राउज़र में ही खोलना चाहता हूँ। तो जब भी मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा मैं एक्सटर्नल ब्राउज़र में डायरेक्टली खोलूँगा। एक चीज़ मैं और करूँगा यहाँ पर, सबसे पहले तो इसको मैं 83 पिक्सल्स कर दूँगा और एक यूनिवर्सल सेलेक्टर लगाकर मैं यहाँ पर एम ज़ीरो और पी ज़ीरो कर दूंगा। इससे क्या होगा, मार्जिन ज़ीरो हो जाएगी, पैडिंग ज़ीरो हो जाएगी और जो स्पेसिंग दिख रही थी ना वो नहीं दिखेगी। तो यहाँ पर आप लोगों ने देखा कि जो पिंक कलर का था लेआउट वो मैंने बना दिया। इसके बाद नीचे मैं क्या करूँगा, एक कंटेनर बनाऊंगा और उस कंटेनर में दूंगा पैडिंग। जो मेरा मेन कंटेंट है उसमें मैं बनाऊंगा एक कंटेनर। तो डिव डॉट कंटेनर मैं यहाँ पर लिखूंगा। अब इस कंटेनर के अंदर मैं क्या करूँगा, डॉट कंटेनर के अंदर मैं एक तो बैकग्राउंड कलर रेड दूंगा। अब आप कहोगे रेड रेड कौन देता है यार बैकग्राउंड कलर, जस्ट मैं टेस्टिंग के लिए देता हूँ और इसको हटा दूंगा मैं। और मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मार्जिन करूँगा इसकी टॉप बॉटम से से 12 पिक्सल और लेफ्ट राइट से 34 पिक्सल्स, ठीक है। तो आप यहाँ पर देखो कि ये आया नहीं, मैं देखता हूँ क्या दिक्कत है। डिव डॉट कंटेनर लिखा, ओके, तो इसकी हाइट नहीं है कंटेनर की, तो मैं हाइट इसकी कर दूंगा 233 पिक्सल्स। और आप लोग यहाँ पर देख सकते हो लेफ्ट राइट से थोड़ी ज़्यादा मैंने दे रखी है इसमें और टॉप बॉटम से कुछ इस तरह से दे रखी है। आइडिया क्या है, आइडिया है ये वाला लेआउट बनाना ग्रीन कलर का, तो इसको ग्रीन ही देता हूँ ना मैं, बाय the way मैंने ग्रीन क्यों नहीं दिया, I should have given it green. तो मैं इसका बैकग्राउंड जो है वो ग्रीन कर देता हूँ और आप देखो अभी ये कुछ इस तरह से दिख रहा है। और इसके अंदर दो बॉक्सेस हैं, एक बॉक्स है मेरा, अ, पिंक कलर का और एक बॉक्स है मेरा ब्लू कलर का, ठीक है। तो मैं लिखूँगा यहाँ पर डिव डॉट बॉक्स वन और उसी के साथ साथ एक बॉक्स टू भी बना लूँगा, ठीक है। तो ये वाला जो है ये पिंक कलर का है बॉक्स वन, और इस बॉक्स वन को मैं सी एस एस दूंगा और इसकी मैं हाइट अभी हटा दूंगा कंटेनर की, क्योंकि यह ऑटोमेटिक होने वाली है। तो एक बॉक्स वन है, एक बॉक्स टू है, ठीक है। तो जो बॉक्स वन है मेरा, मैं इसके अंदर क्या करूँगा कि ये बॉक्स वन का कलर जो है वो पिंक हो जाएगा, बैकग्राउंड कलर पिंक, ठीक है। ये वाला पिंक ले लेते हैं और उसी के साथ साथ इसको ब्लू कर लेते हैं, बैकग्राउंड कलर को ब्लू कर लेते हैं। और जाहिर सी बात यह है कि ये नई, अ, टैब में मुझे दिखेंगे, सॉरी, अ, नई लाइन में दिखेंगे और उसका भी मुझे कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। तो आप यहाँ पर देखो अगर, तो इसकी हाइट मैंने भी हटा दी है, तो मैं बॉक्स वन बॉक्स टू को हाइट देता हूँ और इसको मैं हाइट दूंगा से 240, या फिर मैं एक काम करता हूँ इसको 70 वी एच की हाइट देता हूँ, ठीक है, 70 वी एच, और इसको 70 वी एच की हाइट, अ, बॉक्स टू को भी देता हूँ। तो ये लेआउट को बनाने के ना कई तरीके हो सकते हैं, सच बताऊँ तो। और इसकी विड्थ को मैं कर दूंगा क्या, विड्थ को कर दूंगा 50%। तो विड्थ को कर देंगे हम 50% और जैसे ही विड्थ को 50% करेंगे, आप यहाँ पर देखो ये क्या आया, ये मेरा, अ, कंटेनर है, कंटेनर के अंदर एक बॉक्स वन है, एक बॉक्स टू है और बॉक्स वन की जो विड्थ है वो 50% है, हाइट 70 वी एच है। अब यहाँ पर दिक्कत पता है क्या हुई, दिक्कत ये हुई कि इसके अंदर आ गई ये दोनों, यानी कि जो पिंक वाला बॉक्स है और ये है। तो मुझे इसको क्या करना पड़ेगा एक ही लाइन में लाने के लिए। एक ही लाइन में लाने का एक तरीका तो है कि दोनों बॉक्सेस को मैं इन लाइन बना दूं, बट ये अच्छी, अच्छी, अ, प्रैक्टिस नहीं है, ठीक है। मैं आप लोगों को बता दूं, मैं जस्ट फ्लेक्स बॉक्स को अवॉइड करने की कोशिश कर रहा हूं। वैसे मैं फ्लोट एंड क्लियर का भी इस्तेमाल कर सकता था। इनफैक्ट मैं इसको इनलाइन ब्लॉक कर दूंगा ताकि ये विड्थ वगैरह को भी ओबे करे। और अब आप लोग देखो ये कैसा लग रहा है, ये कुछ इस तरह से दिख रहा है। और ये ऐसा इसलिए दिख रहा है क्योंकि ये मार्जिन पैडिंग की वजह से इसकी जो विड्थ है वो मुझे थोड़ी सी कम करनी पड़ेगी। तो मैं इसको 45 45 कर देता हूँ इंस्टेड ऑफ 50 50, 45 45 कर देता हूँ। और आप लोग देखो ये कुछ इस तरह से दिख रहा है। और मुझे इसमें पैडिंग भी देनी होगी, तो मैं एक काम करता हूँ, दोनों में पैडिंग देता हूँ और मैं यहाँ पर लिखूँगा पैडिंग टॉप बॉटम से ज़ीरो, और सॉरी पैडिंग नहीं, मुझे मार्जिन देनी थी, मार्जिन इनके आसपास की स्पेसिंग। और आप देखो ये कुछ इस तरह से दिख रहा है, ठीक है, दिख रहा है इस तरह से नहीं दिख रहा है, हाँ दिख रहा है भाई, ठीक है। अब इस मार्जिन को मैं और बढ़ा भी सकता हूँ ताकि ये और इधर को खिसके, ठीक है। तो वो मैं यहाँ से सेट कर सकता हूँ और उसको सेट करने के लिए मैं सिंपली क्या करूँगा, यहाँ पर आऊँगा बॉक्स टू में, बॉक्स वन में आऊँगा। इनफैक्ट मैं कंटेनर में पैडिंग भी दे सकता हूँ, ये भी एक ऑप्शन है, ठीक है। ये भी एक ऑप्शन है कि मैं कह दूँ कि यार कंटेनर में दो पैडिंग सच दैट ये कुछ इस तरह से दिखे, ठीक है। और इसे सेंटर करने के लिए मैं कंटेनर में दे दूंगा टेक्स्ट अलाइन सेंटर। इससे क्या होगा कि ये सेंटर में आ जाएगा। आप जैसे कि देख सकते हो यहाँ पर ये सेंटर में आ गया। बस मुझे एक चीज़ और करनी पड़ेगी कि जो कंटेनर है ना उसमें जो मैंने मार्जिन दे रखी है वो तो ठीक है, मुझे एक पैडिंग भी देनी चाहिए कंटेनर में, जो कि टॉप बॉटम से ज़ीरो पिक्सल्स होगी और लेफ़्ट राइट से, सॉरी टॉप बॉटम से भी ट्वेंटी थ्री पिक्सल्स ही रखते हैं और लेफ़्ट राइट से भी चाहिए मुझे, तो ये कुछ इस तरह से दिखना चाहिए। इनफैक्ट यहाँ से थोड़ी बढ़ा देता हूँ, इसको 55 पिक्सल्स कर देता हूँ ताकि टॉप बॉटम से थोड़ी और आ जाए यहाँ पर। और आप देखो ये लेआउट हमारा ऑलमोस्ट डिज़ाइन हो चुका है। इसके बाद मुझे ऐड करना है यहाँ पर welcome to Sigma web development express और उसके बाद मुझे फुटर देना है। तो मैं पहले फुटर निपटा लेता हूँ अपना, ठीक है। और फुटर की जो हाइट है वो मैं करूँगा हंड्रेड पिक्सल्स और मैं इसका जो बैकग्राउंड कलर है वो कर दूँगा, क्या करूँगा मैं, मान लो ये कर देता हूँ बैकग्राउंड कलर बिस्क्यू कर देता हूँ, ठीक है। आप देखो यहाँ पर ये मेरा फुटर आ गया, ठीक है, ये फुटर आ गया मेरा। और यहाँ पर मैंने आप लोगों को बताया था कि एक स्टिकी आपको ये भी बनाना है, ठीक है। और जो आपका नेव बार है वो भी स्टिकी होना चाहिए, मैंने आप लोग को बताया था जब स्क्रॉल आप करोगे तो, ठीक है। तो मैं ये भी ऐड करता हूँ welcome to Sigma web dev express. तो यहाँ पर मैं एक बॉक्स ऐड करूँगा और डेव डॉट टेक्स्ट बॉक्स के नाम से, और इसके अंदर मैं क्या करूँगा कि एक पैराग्राफ डालूंगा और लिखूंगा welcome to Sigma web development express, ठीक है। और ये लिखने के बाद मैं क्या करूँगा, जो टेक्स्ट बॉक्स है, जो मेरा टेक्स्ट बॉक्स है, टेक्स्ट बॉक्स उसके अंदर मैं दे दूंगा एक तो पैडिंग दूंगा से 34 पिक्सल्स और इसके बाद मैं बॉर्डर दूंगा टू पिक्सल्स सॉलिड वाइट। और जो मेरा कंटेनर है उसका मुझे जो बैकग्राउंड है, इनफैक्ट ये जो कंटेनर है मेन का बैकग्राउंड मैं ब्लैक दे दूंगा, तो जो मेरा मेन है उसका बैकग्राउंड कलर ब्लैक दे दिया मैंने, ठीक है। और, और टेक्स्ट वाइट, जो कलर है वो वाइट हो जाएगा, ठीक है। लेट्स सी कि यार क्या बना दिया मैंने। हाँ, तो मैंने ये बना दिया अभी। और ये देखो ये कुछ इस तरह से दिख रहा है, welcome to Sigma web dev express. तो यार इसमें मुझे डेफिनेटली मार्जिन देनी पड़ेगी लेफ्ट राइट से, तो मैं इसमें मार्जिन किस तरह से दूंगा टेक्स्ट बॉक्स में, कुछ इस तरह से दूंगा। मैं कहूँगा यार मार्जिन और थोड़ी ज़्यादा सी मार्जिन देनी पड़ेगी, तो थर्टी फोर वी डब्ल्यू की अगर मैं मार्जिन दूँ तो ये कुछ इस तरह से दिखेगा। थोड़ी ज़्यादा हो गई मार्जिन, I know that. तो टॉप बॉटम में मार्जिन को मैं ज़ीरो करूँगा, लेफ्ट राइट में थर्टी फोर वी डब्ल्यू की मार्जिन दूंगा ताकि ये सेंटर हो जाए। फिर मैं इसमें बॉर्डर रेडियस दूंगा और जो इसका फॉन्ट साइज़ है उसको भी मैं टू एम कर दूंगा और बॉर्डर रेडियस को मैं कर दूंगा thirteen pixels. Let's see where we are. तो यहाँ पर देखो काफ़ी हद तक हमने इसको बना दिया जो मैं बनाना चाह रहा था। अब बस मुझे टॉप बॉटम से इसमें मार्जिन देनी है जो कि मैंने ज़ीरो कर रखी थी, तो मैं इसको कर दूंगा टेन पिक्सल्स। थोड़ी सी टॉप बॉटम में भी मुझे मार्जिन चाहिए, तो ये मैंने टेन पिक्सल्स करी है, लेकिन यहाँ पर दिक्कत क्या आ रही है मुझे देखना होगा। तो ये मेरा पैराग्राफ है, ये मेरा टेक्स्ट बॉक्स है। इसमें अगर मैं मार्जिन को बढ़ाऊँ तो ये जो ब्लैक बैकग्राउंड है ये क्यों नहीं ले रहा है, ये मुझे देखना पड़ेगा। तो जो ब्लैक बैकग्राउंड है वो मैंने मेन में दिया है, ठीक है, वो मैंने दिया है मेन में। और ये जो है ये है मार्जिन, ओके, तो मार्जिन निकल रही है बाहर, कुल मिलाकर ये है बात, ठीक है। तो मैं मेन में पैडिंग दूंगा बेसिकली, मुझे मेन में ना पैडिंग देनी पड़ेगी अगर मैं चाहता हूँ कि अंदर से मुझे मिले ब्लैक कलर, तो मुझे मेन में पैडिंग देनी पड़ेगी ताकि यहाँ पर इस तरह से आए, ठीक है। तो अभी यहाँ पर ठीक है, अब मैं इस मार्जिन को भी बढ़ा सकता हूँ चाहूँ तो कुछ इस तरह से, ठीक है। तो मार्जिन को 50 पिक्सल कर लूँगा, जो मेरा टेक्स्ट बॉक्स की मार्जिन है उसको 50 पिक्सल्स कर लूँगा। मैं दोबारा बता रहा हूँ, रिस्पॉन्सिव मैं इसको नहीं बना रहा हूँ, मैं जानबूझ के मेंशन कर रहा हूँ इस बात को, क्योंकि मैं अभी जस्ट इस लेआउट को बना रहा हूँ। मे बी मैं इसको रिस्पॉन्सिव बनाऊँ बाद में, ऐसा आप लोग कर सकते हो कि भाई अभी आपने ऐसा कर लिया, बाद में आप रिस्पॉन्सिव बनाओ, ठीक है। और बाद में रिस्पॉन्सिव बनाकर आप लोग बहुत कुछ कर सकते हो, बट अभी के लिए आप ऐसा समझ लो इसको कि हम जस्ट इस लेआउट को बना रहे हैं। फिर इसके बाद ये हो गया, फुटर हो गया, सब कुछ हो गया। अपने नैव बार को हमें स्टिकी बनाना है, तो हम जो नैव बार है उसमें कहेंगे पोजीशन स्टिकी, ठीक है, बस पोजीशन स्टिकी डाल दिया। और पोजीशन स्टिकी डालने से भी काम नहीं हुआ, टॉप ज़ीरो डालना पड़ेगा यार, टॉप ज़ीरो, ठीक है, टॉप ज़ीरो डाला, अभी भी नहीं हुआ काम। अब यहाँ पर पोजीशन स्टिकी काम इसलिए नहीं कर रहा है क्योंकि मैंने अपने जो पेरेंट है उसमें आ, नहीं लगाया है इसको, मुझे इसको बिल्कुल हेडर पे लगाना चाहिए। अब मैं आप लोगों को बताता हूँ कि एक और वर्क अराउंड इसको करने का क्या है कि जो मेरा हेडर है, मेरे नैव के ऊपर अगर मैं यहाँ हेडर को टारगेट करूँ, अगर मैं ये चीज़ यहाँ पर बोलूँ पोजीशन स्टिकी टॉप ज़ीरो, तब आप लोग यहाँ पर देखो कि ये पोजीशन इसकी स्टिकी हो चुकी है मेरे हेडर की। तो मेरा हेडर स्टिकी हो गया है और इसके बाद मुझे एक गोला जो ऑरेंज कलर का है इसको बनाना है और इसकी पोजीशन को फिक्स्ड करना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, लिखूंगा डिव डॉट ऑरेंज बॉक्स, और ये करने के बाद मैं यहाँ पर जो ऑरेंज बॉक्स है उसको मैं सेट कर सकता हूँ। तो मैं एक काम करूँगा, सीधा यहाँ पर आता हूँ, ठीक है। जो मेरा ऑरेंज बॉक्स है कहाँ गया, ये रहा मेरा ऑरेंज बॉक्स। इसमें सबसे पहले मैं हाइट दूंगा ट्वेल्व पिक्सल्स और विड्थ दूंगा ट्वेल्व पिक्सल्स, बैकग्राउंड दूंगा ऑरेंज, और ये गया किधर, ये यहाँ नीचे कहीं यहाँ पर है ये। पोजीशन दूंगा इसको फिक्स्ड और बॉटम दूंगा ट्वेल्व पिक्सल्स और राइट दूंगा ट्वेंटी थ्री पिक्सल्स और बॉर्डर रेडियस दूंगा इसको थर्टीन पिक्सल्स। और अगर आप चाहो तो इसकी हाइट विड्थ बढ़ा सकते हो, इट डिपेंड्स ऑन यू. मान लो मैं थर्टी टू थर्टी टू दे दूँ इसको, और ये देखो ये इस तरह से हो गया। फिर मुझे हाँ बॉर्डर रेडियस भी थोड़ी सी बढ़ानी पड़ेगी अगर मैं चाहता हूँ एक परफेक्ट सर्कल हो तो। तो इसकी बॉर्डर रेडियस को भी मैं थोड़ा सा बढ़ा देता हूँ, मे बी मैं इसकी बॉर्डर रेडियस को फुल कर देता हूँ सिक्सटी तक, ठीक है। तो ये चीज़ मुझे यहाँ पर ऐड करनी पड़ेगी और मेरा काम यहाँ पर भी हो गया, ये फिक्स्ड हो गया। अभी यहाँ पर मैं कितना भी स्क्रॉल करूँ देखो ये नीचे फिक्स्ड हो गया, ठीक है। तो जो बात मैं बोल रहा था, जो बात बनाने की बात हो रही थी वो बन गया है, ठीक है।
और ऑरेंज बॉक्स आई गेस इसका नाम ऑरेंज बॉक्स ही था। ऑरेंज डैश बॉक्स नहीं था ऑरेंज बॉक्स था। I guess orange dash box is better readable है थोड़ा ज़्यादा, ठीक है? तो बन गया यार वो लेआउट जिसकी बात हो रही थी। आप देखो यहाँ पर जिस बारे में मैंने बात की थी, अब स्पेसिफिकली कितना फॉन्ट साइज़ है, क्या है, वो सब तो आप लोगों को थोड़ा बहुत मैच करना पड़ेगा यार, ठीक है? और इसका कलर भी मैंने वाइट करना चाहिए था। वाइट आप कर सकते हो, ठीक है? बट अगेन यार, जो भी कलर है, जो भी रिक्वायरमेंट है, उसके हिसाब से आप अपने लेआउट्स को बना सकते हो। और बहुत ही मज़ा आता है यार लेआउट बनाने में। मुझे तो एक हॉबी सी बन गई है सी एस एस लिखना, ठीक है? आपकी भी बन जाएगी। जब एग्जैक्टली चीज़ें होने लगती है ना तो एक हॉबी बन जाती है। वेबसाइट्स बनाना एक हॉबी बन चुकी है मेरी। अब मैं उन सभी लोगों को शाउट आउट देना चाहता हूँ जिन लोगों ने इस चैलेंज को एक्सेप्ट किया और सॉल्व किया यार। तो मैं यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करूँगा। I know काफ़ी लोगों ने जो है सॉल्व किया होगा and also it's not possible to shout everyone out but मैं कोशिश करता हूँ रैंडम बीच में से शाउट आउट देने का। लक्ष्य राज दास को शाउट आउट एम डी मरूफ को shout out A N I factual film को शाउट आउट डिजिटल कनेक्ट को शाउट आउट स्क्रॉल कर रहा हूँ नीचे और। तो यार यहाँ पे एस के एस के को शाउट आउट राव मेस को शाउट आउट फिर एल मॉट एक्सएम को शाउट आउट डेवलपर पंकज को शाउट आउट निखिल को शाउट आउट स्टॉनिक को शाउट आउट अरना वर्मा को शाउट आउट मानस अग्रवाल को शाउट आउट शुभ फोर ज़ीरो नाइन को शाउट आउट अभिषेक सिंह को शाउट आउट और रतन वीर आर्ट्स को shout out R R C gaming को शाउट आउट फिर शक्ति को शाउट आउट और चंदन सिंह को शाउट आउट जैक कोडर को शाउट आउट कुलदीप शर्मा को शाउट आउट उमा अली को शाउट आउट एस एक्स एम को शाउट आउट मंसूर अली को शाउट आउट मौलिक दीगवाल को शाउट आउट आर्यव जी डी एन को शाउट आउट और फिर कुछ रैंडम शाउट आउट दूंगा। यहाँ पर क्रेजी नेहा शॉर्ट्स को शाउट आउट प्रांजल बारमन को शाउट आउट राना तारिक को शाउट आउट निशान को shout out American nightmare Ram Kumbar. अब यहाँ पर मैं आप लोगों को एक बात ये बताना चाहता हूँ कि आप लोग जब एक्सरसाइज को सॉल्व कर रहे हो तो अच्छे से सॉल्व करो और आप जब सॉल्व करोगे तो आपको अपने आप एक सेटिस्फैक्शन मिलेगा। मेरे शाउट आउट देने ना देने से उतना फ़र्क आपको नहीं पड़ना चाहिए, क्योंकि यार देखो आप सीखने के लिए यहाँ पर आए हुए हो। मेरी कोशिश पूरी रहती है कि मैं अपनी तरफ से सब कुछ करूँ, कोशिश करता हूँ कि ऐसा वीडियो बनाऊँ कि यार आप लोगों को समझ में आ जाए। मैंने फ्लेक्स बॉक्स का जो वीडियो बनाया उसमें भी मैंने यही मेरी कोशिश थी, ग्रिड के वीडियो में भी यही कोशिश रही कि यार कम से कम टाइम लेके आपका ज़्यादा से ज़्यादा मैं कैसे समझा सकता हूँ। तो मैं ज़्यादा टाइम बिल्कुल भी नहीं लूँगा आप लोगों का। जितने भी लोगों ने यहाँ पर सॉल्व किया है सबको शाउट आउट। एंड मेरी एक बात याद रखना, आप ये जो मेहनत कर रहे हो ना ये रंग लाएगी और आपकी ज़िंदगी को बेहतर बनाने में एक बहुत बड़ा योगदान देगी। तो मेहनत को ना अपनी कंटिन्यू रखो ऐसे ही। और अगर आपने अभी तक ये playlist एक्सेस नहीं करी है तो इसको एक्सेस करके बुकमार्क ज़रूर कर लेना। अगर आप चाहते हैं आपको शाउट आउट मिले उसके बाद भी तो आप नोटिफिकेशंस को ऑन कर लो चैनल की, ताकि एक्सरसाइज आए अगली तो आप कमेंट करो। पहला कमेंट करोगे शाउट आउट मिलने के चांसेस आपको ज़्यादा रहेंगे। बट अगेन मैंने जैसे कि बोला कि आपकी मेहनत और आप जो कर रहे हैं वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये सब चीज़ें उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। मेरी कोशिश हमेशा से ये रहती है कि यार मैं कम से कम टाइम लेके आपका आपको ज़्यादा से ज़्यादा जितनी भी मेरी लिमिटेड नॉलेज है उसकी सहायता से सिखा सकूँ। तो playlist को आप लोग एक्सेस ज़रूर करना और Source Code में अपडेट करता जा रहा हूँ। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.